और उनका जो प्रोड़क्ट मिक्स है पहले हम जानते थे पी डॉमिनेंट की जो इंफ्रस्ट्रक्चर मैनेच्मेंट सर्विसे से वहां से अच्छे मार्जिन और अच्छे उनके जो टॉपलाइं ग्रोथ आती थी अभी उन्होंने काफी सारी सर्विसेज एड किये तो सर्विसे साड और रेविन्यू में ऐसा कोई बड़ा देंट नहीं दिख रहा लेकिन जैसे जैसे यह कंप्रीज क्लाइंट से बात करते आगे के बजट के लिए आगे के पाइपलाइं के लिए तम उनको पता चलता है कि क्या मैक्रोचैनेंज आ रहे हैं तो जो रेविन्य सब्सक्राइब करेंगे डिस्पाइब करेंगे डिस्पाइब हम जाते हैं कि एचल टेक्नोलोजी इस वान तो सुपीलियर प्लेस इंटम्स आज के तारिक में यह करीबन सतरा टाइम फॉरवर्ट पर कोट हो रहा है तो मेरा ऐसा मानना है डिस्पाइब दिस कॉमेंटरी डा इन और्गनिक एक्विशिशन एक-दो साल पहले हो थे जो अभी मेर्टलाइज होंगे तो में भी सिक्स टू एट मंस कुट भी चैलेंजिग लेकिन आगे जाते हैं एच्छी ऑपशिपी बनेगी एच्छी अच्छी ऑपशिपी बनेगी एच्छी टेक्वाद तो पाकी कुछ इंपोर्टन स्टॉक्स हाइलाइट करते हैं न्यूज वाले हैं इंशूरेंस कम्पनी आज फोकस में कोई HDFC लाइफ कोई SBI लाइफ ICICI प्रूव ICICI लंबाड वगएरा यूंकि इंशूरेंस रेगुलेटर जो है इरडाई इसने फॉरेंड इंवेस्टर्स इ हलोल फैसिलिटी के लिए इंपोर्ट इलर्ट जारी हुआ था सन फार्मा ने कल शाम को बजार बंदोने के बाद उस पे फॉलो अप दिया क्लारिफिकेशन की तरफ से आए कि एट लीस्ट इस करेंट फिनाइंशर एर के लिए हम अपने रेविन्यू गाइडन्स को कर रहे हैं कितनी इंक्रिमेंटल कॉस्ट हमें जेलनी पड़ें इस फिनाइंशर पर इंपक्त नहीं लेकिन एवालुएशन चल रहा है शायद फ्वार 24 पर इंपक्त तो इसको ऐसे भी रीट करना जरूरी है फिलाल के लिए दिक्कत नहीं त्रिमणी इंजीनिरिंग का स्ट्रीड में सुसाइटे जेनराल ने करीब पॉने 15 लाग अनिल कुमार गोल एक इंफ्लुएंशल इंवेस्टर 18 लाग शेर प्लूटर्स वेल्ट मैनेजमेंट अल्मोस्ट 40 लाग शेर खरीदे गए